जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब थोड़े से टेंशन में होंगे। हकीकत यही है, टेंशन में नहीं, टेंशन ना लो, ठीक है, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए आप लोग। इस वीडियो में हम कवर अप करेंगे सारे पॉइंट्स को all in one. Knowledge and curriculum, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम की रिवीजन क्लास है और इस रिवीजन क्लास में हर एक पॉइंट को टच किया जाएगा, हर एक पॉइंट को समझा जाएगा आसान से शब्दों में। आप रटने की कोशिश मत करिएगा, ठीक है, समझिएगा, क्योंकि एग्जाम से मैं आपको समझ के ही लिखना है। तो शुरू करें इस वीडियो को। चलिए बिना किसी देरी के सबसे पहले देखते हैं कि वह इंपॉर्टेंट प्रश्न जिससे हर साल एक प्रश्न आना है आना है, चाहे वो आठ नंबर में हो या पंद्रह नंबर में, कभी-कभी दोनों में पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम पाठ्यक्रम से। इंग्लिश में इसको बात करें तो curriculum से हम स्टार्ट करेंगे। पहले समझिए कि पाठ करिकुलम्स के बारे में पूछता है तो आप ऐसे शुरुआत करिए। पाठ्यक्रम एक नीति है जिसके आधार पर समस्त शिक्षण कार्यों का क्रियान्वयन किया जाता है। आसान से शब्दों में ऐसे लिखिए, पाठ्यक्रम वह नीति है जिसके आधार पर विद्यालय के समस्त कार्य किए जाते हैं। जैसे कौन से कार्य, कब क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, इसका निर्धारण पाठ्यक्रम के द्वारा ही किया जाता है। अब आइए इसके थोड़े से यहीं से आपके सारे प्रश्न मिल जाएंगे। अगर आपसे पूछता है कि शाब्दिक अर्थ, तो पाठ्यक्रम को अंग्रेजी में curriculum कहते हैं, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा की क्यूरेरे वर्ड से लिया गया है। इसका अर्थ होता है, क्यूरेरे का अर्थ होता है दौड़ का मैदान। दौड़ का मैदान अर्थात विद्यार्थी द्वारा इस रेस में हिस्सा लिया जाता है। अभिप्राय, छात्र अपने पाठ्यक्रम के अनुसार ही विद्यालय के समस्त कार्य करते हैं। curriculum को क्यूरेरे वर्ड से लिया गया है और क्यूरेरे का मतलब होता है दौड़ का मैदान। जिस प्रकार से एक दौड़ के मैदान के अंदर ही धावक दौड़ता है, उसी प्रकार एक पाठ्यक्रम के अंदर ही विद्यार्थी को अपना पढ़ाई करना है और एक शिक्षक को पढ़ाना है। मतलब समस्त शिक्षण कार्य क्या होता है दोस्तों, इस पाठ्यक्रम के परिधि के अंदर ही होता है। इसी को हम क्या कहते हैं, पाठ्यक्रम कहते हैं। समझ गए। अब आइए पाठ्यक्रम के अर्थों में कुछ और आपको समझना है। पाठ्यक्रम ए, पाठ्यक्रम एक शिक्षा का आधार है जिसकी राह पर चलकर शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति होती है, पूर्ति होती है। पाठ्यक्रम के अनुसार ही छात्र अपने अधिगम कार्य करते हैं। पाठ्यक्रम द्वारा ही विषयों को क्रमबद्ध तरीके से किया जाता है। ठीक है, समाज की आवश्यकताओं को देखते हुए भी किसी भी पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाना आवश्यक है। और विद्यालय में आयोजित होने वाले समस्त कार्य, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, विद्यालय में आयोजित होने वाले समस्त कार्य मतलब आपका प्रार्थना कब होगा, आपका स्काउट गाइड कब होगा, आपका लंच कब होगा, ये सारी चीज़ें पाठ्यक्रम के अंतर्गत आती हैं। चलिए बहुत अच्छे। अगर हम परिभाषा की बात करें तो देखिए दोस्तों, बहुत सारे परिभाषा याद मत करिए, कम से कम दो से तीन याद करिए, उसको नाम याद रखिएगा और उनके परिभाषा याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। और सबसे बेहतरीन कनिंघम ने कहा था कि जैसे कि एक कलाकार के हाथ में एक कलम होता है जिससे वो अपने मनपसंद की क्या करता है, आकृति बनाता है, उसी प्रकार से पाठ्यक्रम क्या है कि शिक्षक के हाथ में एक साधन है जिसके आद, जिसके आधार पर वो अपने आदर्श और उद्देश्यों के अनुसार स्कूल में बच्चों को ढालता है। यहाँ पे देखिए, कलाकार यानी कि शिक्षक के हाथ में यह पाठ्यक्रम एक साधन है जिससे वह पदार्थ यानी शिक्षार्थी को अपने आदर्श उद्देश्य के अनुसार अपने स्टूडियो यानी स्कूल में क्या करता है, ढाल सके। अब भाई हॉर्न महोदय ने कहा था पाठ्यक्रम वह है जो बालक को पढ़ाया जाता है, शांतिपूर्ण पढ़ाने या सीखने से अधिक है। इसमें उद्योग, व्यवसाय, ज्ञानोपार्जन, अभ्यास की क्रियाएं सम्मिलित होती है। तो जो भी आपको सही आसान लगे कोई दो आप इसको याद करिएगा। माध्यमिक शिक्षा आयोग ने कहा था कि पाठ्यक्रम का अर्थ रूढ़िवादी ढंग से पढ़ाए जाने वाले बौद्धिक विषयों से नहीं है, परंतु अंदर वे सभी क्रियाएं आ जाती हैं जो बालक को कक्षा के बाहर या अंदर प्राप्त होते हैं। ठीक है, मुंद्रो ने कहा था कि पाठ्यक्रम में वह सब क्रियाएं सम्मिलित हैं जिनका हम शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति के हेतु विद्यालय में उपयोग करते हैं। बहुत अच्छा यहाँ पे आपको डेफिनेशन मिल जाएगा। मैंने आपको बताया कि पाठ्यक्रम क्या है। पाठ्यक्रम वो सारी चीज़ें हैं जिसके अंतर्गत आप क्या करते हैं, शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करते हैं। बस लिख लीजिए, पाठ्यक्रम वो सब क्रियाएं सम्मिलित हैं जिनका हम शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए क्या करते हैं दोस्तों, उपयोग करते हैं। हो गया। चलिए, तो आपने अर्थ देख लिया। अब देखिए आपका पाठ्यक्रम यहाँ पे ख़त्म होता है। आपने अर्थ देख लिया, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई ये भी देख लिया, और पाठ्यक्रम के बारे में थोड़े शब्द भी यहाँ पे लिख लेंगे। पाठ्यक्रम की परिभाषाएं दो जो आसान परिभाषाएं लगी वो हो गया। अब आपका पाठ्यक्रम खत्म होता है। इसकी विशेषता आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसकी विशेषता बिल्कुल वही आपने जो पढ़ा। पाठ्यक्रम क्या है, समाज की आवश्यकताओं को देखते हुए पाठ्यक्रम बनता है। चलिए इसको हटा दीजिए। पाठ्यक्रम क्या है दोस्तों, पाठ्यक्रम वह है जिसके अंतर्गत सारी शिक्षा क्रियाएं शामिल होती हैं। पाठ्यक्रम क्या है, पाठ्यक्रम एक विद्यार्थी के लिए मार्गदर्शक का काम है। पाठ्यक्रम क्या है दोस्तों, पाठ्यक्रम वो है जिसके अंतर्गत विद्यालय के समस्त कार्य, चाहे वो स्कूल में प्रार्थना हो चाहे वो लंच हो, सारे कार्य होते हैं। तो यही सब तो इसकी विशेषताएं हैं दोस्तों। पाठ्यक्रम द्वारा एक छात्र की व्यक्तिगत विकास होता है दोस्तों। अब पाठ्यक्रम को क्रियान्वित रूप विद्यालय शिक्षकों द्वारा किया जाता है। ये सब वही बात है, कोई आपको समस्या की बात नहीं। आप वो चीज़ें देखिए जो आपको थोड़ा समझना है, बाकी विशेषताएं आप बहुत अच्छे बच्चे हैं, आप स्वयं से लिख लेंगे। चलिए उद्देश्य दोस्तों, उद्देश्य भी बहुत आसान है। पाठ्यक्रम का उद्देश्य क्या है, शिक्षा के उद्देश्य प्राप्त करना, ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक उद्देश्य प्राप्त करना। इसका क्या है, नैतिक और चैत्रिक विकास करना। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों, शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति करना। ठीक है, उद्देश्य छात्रों के व्यक्तित्व का विकास करना, सामाजिक उत्तरदायित्व एवं सामाजिक भावना का विकास करना। बस कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, खत्म। ठीक है, ऑब्जेक्टिव हटाइए। अब आइए, तो इंग्लिश में दिया गया है। ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ पे सेम चीज़ को यहाँ पे लिखा गया है। ठीक है, चलिए फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए सेम डेफिनेशन यहाँ पे दिखा गया, ठीक है, मुंद्रो और according to Crow and Crow. ठीक है, चलिए बहुत अच्छा। अब आइए हम बात करते हैं, ये देखिए ये बड़ा अच्छा प्रश्न है, the principles of curriculum construction, मतलब कि पाठ्यक्रम निर्माण की क्या दोस्तों सिद्धांत, the principles of curriculum construction बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हिंदी में बात करें तो इसको कहते हैं कि पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत। ठीक है, तो विद्यालय में शिक्षण विषय हेतु पाठ्यक्रम को तैयार करने के मुख्य सिद्धांत क्या है दोस्तों। यहाँ पे सत्रह सिद्धांत दिए गए हैं, सत्रह सिद्धांत आपको बिल्कुल याद करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आप कोई इसमें 10 या 12 बस ऐसे याद कर लीजिए, याद कर लीजिए, बस समझ जाइए। देखिए कुछ याद नहीं, जब आप मान लीजिए मैं आपको कह दूं कि आपको एक पाठ्यक्रम बनाना है इस किसी विद्यालय के लिए, तो क्या आप विद्यार्थियों की रुचियों का ख्याल नहीं रखेंगे? क्या आप विद्यार्थियों की योग्यताओं का ख्याल नहीं रखेंगे? क्या आप विद्यार्थियों की क्षमताओं का ख्याल नहीं रखेंगे? अगर ये सारी चीज़ें रखेंगे ना तो यही तो होता है विद्यार्थी केंद्रित पाठ्य, केंद्रित सिद्धांत। मतलब आप पाठ्यक्रम बनाएंगे तो आप विद्यालय केंद्रित रखेंगे, मतलब विद्या सॉरी विद्यार्थी केंद्रित, तो विद्यार्थी के रुचि, आवश्यकता, क्षमताओं का ख्याल रखते हुए आप विद्यार्थी केंद्रित पाठ्यक्रम बनाएंगे। समुदाय केंद्रित, आप समाज को देख के, समुदाय के देखते हुए आप सिद्धांत बनाएंगे। क्रिया केंद्रित मतलब उस पाठ्यक्रम के अंदर कुछ क्रियाएं भी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बस रटने वाली चीज़ होनी। विविधता मतलब उस पाठ्यक्रम में तो विविधता होनी चाहिए, मतलब उस पाठ्यक्रम में हिंदी की भी शिक्षा दी जाए, इंग्लिश की भी शिक्षा दी जाए, तो इस प्रकार से विविधता। लचीलेपन का सिद्धांत, लचीलेपन का सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। लचीलेपन का मतलब ये होता है ना कि कोई भी पाठ्यक्रम इतना कठोर ना हो या इतना कठिन ना हो या इतना स्ट्रिक्ट ना हो, मतलब बिल्कुल वैसे ही तो वैसे, जैसे कि मानिए आपने पाठ्यक्रम में तय किया कि बच्चे को आठ बजे स्कूल आना है, तो अब ऐसा मत बना दीजिए कि भैया आठ बज के एक मिनट पे जो आए उसको बाहर कर दीजिए, नहीं, इतना कठोर मत बना दीजिए और इतना लचीला भी मत बना दीजिए कि जो आठ बजे के बजाय कोई दस बजे आता, नहीं, तो बस में उसमें थोड़ा सा फ्लैक्सिबिलिटी रहना चाहिए, लचीलापन रहना चाहिए कि थोड़ा सा आप समझ सकते हो। तो लचीलापन का मतलब कि ऐसा पाठ्यक्रम हो जो कि जो बहुत तेज़ बच्चे हैं उनके लिए भी सही हो और जो थोड़े मंद बुद्धि हो उसके लिए भी सही हो, ठीक है। एकाकीकरण या सहसंबंध का सिद्धांत, सहसंबंध का सिद्धांत का मतलब होता है कि एक विषय का दूसरे विषय से संबंध हो, ठीक है, ऐसा पाठ्यक्रम है। अनुभव की समयता का सिद्धांत, अनुभव बच्चों को अनुभव मिले। उपयोगिता का सिद्धांत कि बच्चे जो पढ़ रहे हैं उसका क्या उपयोग है, तो इस प्रकार से रचनात्मक प्रशिक्षण का सिद्धांत, लोकतांत्रिक मूल्यों का सिद्धांत, समन्वय का सिद्धांत। देखिए शब्दों को समझ के आप देखिए, ऐसा नहीं इसको सब छोड़ दीजिए ना, इसको सब छोड़ दीजिए एक सेकेंड के लिए, और आप बताइए एक पाठ्यक्रम का निर्माण आप क्यों करेंगे। पाठ्यक्रम का निर्माण करते समय आप किन किन बातों का ध्यान रखेंगे? आप इस बात को ध्यान रखेंगे बच्चों के समाज का, कार्यों का, उनके अनुभव का, उनकी योग्यता का, करके सीखने का, बस यही सब चीज़ें हैं दोस्तों, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। इसमें जितना भी आपको याद आए, सात आठ छः दस जितना भी याद आए सिद्धांत लिखिए, कोई ज़रूरी नहीं कि सत्रह, किसी किसी किताब में सत्रह दिया भी नहीं है, किसी में पाँच दिया है, किसी में चार दिया है, ठीक है, लेकिन इन सत्रहों में से ही सब में दिया होगा, ठीक है। निरंतरता का सिद्धांत, मानवीय मूल्यों का सिद्धांत, बुनियादी ज्ञान एवं कौशल का सिद्धांत, तो ये दोस्तों हो गए आपके पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत, ठीक है। पॉइंट लिख लिया आपने, बहुत अच्छा किया। अब आइए, अगर यही सवाल आपको लॉन्ग में पूछ देता है कि सिद्धांत के बारे में ही बताना, तो आपको इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा, किसी चार और पाँच को एक्सप्लेन कर दीजिएगा, ठीक है। विद्यार्थी केंद्रित, समुदाय केंद्रित, क्रिया केंद्रित, तो ये इसके हो गए सिद्धांत, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट जो लेना चाहें ले ले, बाकी मैं टेलीग्राम साथियों को उनके टेलीग्राम में भेज दूंगा। चलिए आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, <clears throat> okay, बहुत अच्छा। आप बात कर लेते हैं दोस्तों पाठ्यक्रम का क्षेत्र, ठीक है। पाठ्यक्रम का क्षेत्र क्या है दोस्तों? पाठ्यक्रम का क्षेत्र व्यापक होता है और चलिए रूप से देख सकते हैं, व्यापक रूप से। क्या क्या होता है दोस्तों? अच्छा पाठ्यक्रम अनुभव की संप्र अनुभव प्रदान करता है, पाठ्यक्रम में गतिशीलता होती है। अच्छा पाठ्यक्रम विभिन्न नेता नेता का तर्क होता है, मतलब नेतृत्व का तर्क होता है। पाठ्यक्रम संतुलित एवं व्यक्तित्व का विकास होता है। पाठ्यक्रम का महत्व दोस्तों, महत्व में बिल्कुल वही बात है, शैक्षिक उद्देश्यों को, जैसे जो आपने उपयोगिता और विशेषता लिखी ना, बस वही महत्व है दोस्तों। शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करना, शिक्षण सामग्री का निर्धारण करना, शिक्षण विधियों का निर्धारण करना, विशेष सामग्री में विभाजन, बहुत बहुत सिंपल है। ये सारे पॉइंट आपको छोड़ दीजिए, रटना बिल्कुल नहीं है, जो दिमाग में आएगा एग्जाम में लिखिएगा, बस कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब आइए, आवश्यकता और नीड वही वही हो गई। पाठ्यक्रम की वाहनता, यूटिलिटी यूज़ क्या है, इसका उपयोग क्या है। चलिए पाठ्यक्रम के प्रकार दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट है, पाठ्यक्रम के प्रकार आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। तो types of curriculum, types of curriculum भी बिल्कुल देख लीजिए क्या। तो देखिए पाठ्यक्रम के पाठ्यक्रम के प्रकार भी बिल्कुल वैसे ही लेते हैं। विषय केंद्रित पाठ्यक्रम होते हैं, कुछ जो पाठ्यक्रम होते हैं ना वो विषय केंद्रित या अध्यापक केंद्रित पाठ्यक्रम होते हैं, ठीक है। कुछ पाठ्यक्रम जो होते हैं वो बाल केंद्रित होते हैं, कुछ पाठ्यक्रम क्रिया केंद्रित होते हैं, कुछ पाठ्यक्रम उद्देश्य केंद्रित होते हैं, किसी विशेष उद्देश्य के लिए बनाए जाते हैं, और कुछ पाठ्यक्रम अनुभव केंद्रित होते हैं, कुछ पाठ्यक्रम सुसंबंध होते हैं, और कुछ पाठ्यक्रम कोर curriculum होते हैं, कुछ एक एकाकृत यानी कि इंटीग्रेटेड curriculum होते हैं। तो ये हो गए दोस्तों पाठ्यक्रम के प्रकार। बिल्कुल इसमें भी वही बात की गई है, जिस पाठ्यक्रम को अध्यापक को, को प्रमुख मानकर बनाया जाता है उसे अध्यापक केंद्रित, जिसमें बालक को प्रमुख मानकर बालक केंद्रित, जिसमें क्रिया को प्रमुख माना जाता है क्रिया केंद्रित, इसमें उद्देश्य को प्र-, प्रमुख माना जाता है उद्देश्य केंद्रित, जिसमें अनुभव को प्रमुख माना जाता है अनुभव केंद्रित। तो इस प्रकार से आप इसकी थोड़ी सी व्याख्या कर देंगे, ठीक है। अब जब शिक्षक केंद्रित लिखेंगे तो शिक्षक की आसानी, शिक्षक की सुविधा का ख्याल रखा जाता है। इस प्रकार से जैसे बालक केंद्रित में क्या होता है, बालक की रुचि, बालक की क्षमता और बालक की उपयोगिता का ख्याल रखा जाता है। तो ये हो गया दोस्तों पाठ्यक्रम के प्रकार। दोस्तों इसी के अंदर से आपके सवाल पूछने जाने हैं, चाहे पाठ्यक्रम के अर्थ पूछे, परिभाषा पूछे, प्रकृति पूछे, जो भी पूछे, सिंपली आप ये करिएगा, सबसे पहले पाठ्यक्रम हेडिंग डालिएगा। पाठ्यक्रम हेडिंग डालने के बाद थोड़ा सा पाठ्यक्रम के बारे में लिखिएगा। अब उसके बाद आपसे क्या पूछा है, विशेषता पूछा है तो विशेषता लिख के एक्सप्लेन करिए, प्रकार पूछा है तो प्रकार लिख के किसी चार को एक्सप्लेन कर दीजिए, और पाठ्यक्रम के सिद्धांत, निर्माण के सिद्धांत पूछा है तो निर्माण के सिद्धांत लिख के एक्सप्लेन कर दीजिए। इससे एक सवाल आपको बनना है, बनना है, पक्का आना है, ठीक है दोस्तों। चलिए बिल्कुल घबराइए मत आप लोग। दोस्तों एग्जाम्स है करीब में और समस्या ये है कि कितनी चीज़ें कोई याद करे। जैसे कि एक क्वेश्चन ये है कि शिक्षा दर्शन और शिक्षा में योगदान बताइए, तो कभी, अ, स्वामी विवेकानंद जी, कभी महात्मा गांधी, कभी रविन्द्रनाथ टैगोर जी, कभी अ-, अरविंद घोष जी, इन चारों विद्वानों में से किसी न किसी का एक शिक्षा में योगदान या शिक्षा दर्शन या शिक्षा के उद्देश्य हमेशा पूछता है। अब इन चारों को याद कैसे किया जाए, तो देखिए जब आप इन चारों के बारे में पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि सभी का शिक्षा दर्शन काफ़ी सिमिलर है, ओके, और इनके जो उद्देश्य और सिद्धांत बताए गए हैं वो भी एक दूसरे से काफ़ी जुड़े हुए हैं। तो ये चारों चूँकि भारतीय वि-, वि-, अ, विद्वान हैं तो इनके सम आपस में काफ़ी सिमिलर है, तो उन सा-, सारे सिद्धांतों को, उद्देश्यों को जोड़कर मैंने एक सिद्धांत और एक उद्देश्य बताया है। आप उसको अपने यूनिट और सीरीज से मिलाएंगे, बिल्कुल एज it is सारे विद्वानों के बारे में आप वही लिख सकते हैं। पहले चीज़ों को समझिए फिर बात करेंगे इस पर।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत। देखिए, हर एक विद्वान ने ये माना है क्या कि शिक्षा इस प्रकार होना चाहिए जो बालक का संपूर्ण विकास करे। संपूर्ण विकास का मतलब शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक विकास करे, चरित्र का निर्माण करे। हाँ, चाहे वो अरविंदो जी की बात करें, रविन्द्रनाथ टैगोर जी की, स्वामी विवेकानंद जी, गांधी जी की, सबका ये सिद्धांत दिया हुआ है कि वृद्धि, सॉरी, बुद्धि वृद्धि मतलब शिक्षा ऐसा हो जो आपके मेंटली थॉट को डेवलप करे। और सबका यही मानना है कि बालक और बालिकाओं के लिए समान शिक्षा होनी चाहिए, बालक हो या बालिका, एक दूसरे बिल्कुल भिन्न नहीं है, सबका ये मानना है। और सबका मानना था कि शिक्षा मातृभाषा में होना चाहिए और सबका मानना था कि शिक्षा में राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न होने वाली शिक्षा होनी चाहिए। ऐसे पढ़ाएं कि लोगों के अंदर, विद्यार्थियों के अंदर राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न हो, देश के प्रति प्रेम की भावना उत्पन्न हो। और सबका मानना था कि शिक्षा ऐसी हो जो इन बच्चों के व्यवसाय का एक जरिया बन सके, जीविकोपार्जन का जरिया बन सके, बच्चे उससे कुछ अपनी आत्मनिर्भरता को हासिल कर सके, आने वाले जीवन में अपने व्यय को स्वयं उठा सके। और सबका मानना था कि स्व अनुभवी शिक्षा होनी चाहिए, मतलब आप एक्सपीरियंस करके पढ़ने चाहिए बच्चों को। और सबका मानना था कि शिक्षा ऐनी ऐसी होनी चाहिए जिससे समाज का सुधार हो, ठीक है। तो अगर किसी का भी आता है, गांधी जी, स्वामी विवेकानंद जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, आप इस सिद्धांत को आंख बंद करके लिखिए, सबने यही सिद्धांत दिए हैं, सबका सिद्धांत इसी से मिलता जुलता है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चाहें तो आप एक बार अपने सीरीज से मिलाइए, लगभग सबका यही सामान है। अब इसमें कुछ बातें ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। अगर आपको लगता है कि ये आठ कम है सिद्धांत तो आप थोड़ा सा ऐड कर लीजिए। उस ऐड करने में गांधी जी के बारे में सोचिए तो गांधी जी का जो जीवन शैली था वो काफ़ी साधारण था। साधारण का मतलब वो अ, सिंपल लिविंग और हाई थिंकिंग पे विचार करते थे, साधारण जीवन लेकिन उच्च सोच। वो हमेशा वो खादी के वस्त्र पहनते थे। तो जब गांधी जी के बारे में अगर पूछ दे तो कुछ पॉइंट ऐड कर दीजिएगा, जैसे वो निःशुल्क शिक्षा पे जोर दिए थे गांधी जी, और कुटीर उद्योग मतलब घर घरेलू जो काम होते हैं जैसे कि आ, कपड़े बनाना, चमड़े के सामान बनाना, तो ये सारी चीज़ों पे वो ज़्यादा फोकस किए थे कि गाँव में जो कार्य होता है, मुरब्बा बनाना, अचार बनाना, चटाई बनाना, तो गृह कार्य जो होता है ना, कपड़े की बुनाई करना, इन चीज़ों पे वो ज़्यादा जोर दिए थे। तो उनका मानना था कि शिल्प कलाएँ या कुटीर उद्योग शिक्षा का सिद्धांत होना चाहिए, ठीक है, गांधी जी। और गांधी जी अंग्रेजी भाषा के खिलाफ थे, तो वो उनका मानना था कि पाठ्यक्रम में अंग्रेजी का कोई इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, खासतौर पे बाल शिक्षा में, मतलब आठवीं तक में नहीं होना चाहिए। तो अगर गांधी जी के बारे में अगर ऐड करना चाहे तो इन बिंदुओं को ऐड करिए, अगर आपको लगता है कि ये आठ पॉइंट कम है तो। स्वामी विवेकानंद के बारे में अगर चाहें तो ऐड कर लीजिए। तो स्वामी स्वामी विवेकानंद जी का व्यक्तित्व कैसा था, वो बड़े बड़े ही धार्मिक विचार के थे, राष्ट्रीय सुरक्षा पे बल देते थे, सामाजिक कार्य करते थे। तो अगर आप चाहें तो इन पॉइंट्स को ऐड कर सकते हैं। और हाँ, खास तौर पे जब रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में पूछे तो कुछ बिंदु उसमें ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर जी जनगण मन के रचयिता हैं, ठीक है, इन्होंने ही लिखा है। और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान आमार सोनार बांग्ला भी रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। तो जब ये संगीत और लेखक में इसका अध्ययन था तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी का ये भी मानना था कि पाठ्यक्रम में यानी कि शिक्षा के सिद्धांत में संगीत, कला, अभिनय, एक्टिंग और प्रकृति प्रेम, नेचर के प्रेम को स्थान देना चाहिए। तो अगर आप चाहें तो एक्स्ट्रा इन चीज़ों को ऐड कर सकते हैं, वरना ये आठ बिंदु भी काफ़ी हैं। कहने का मतलब है कि सारे समान हैं, कोई भी पूछे आप ये सिद्धांत लिखिए, आसानी से लिखिए, बिल्कुल सही है, कोई गलत नहीं है, मुझ पे भरोसा करिए, सीरीज से मिलाइए। अब ये बात हो गई दोस्तों शिक्षा दर्शन, मतलब आप आसानी से इन आठ बिंदुओं को लिख सकते हैं, अगर ऐड करना चाहे तो इनको ऐड कर लीजिए। अब बात कर लें तो दोस्तों कि सबने शिक्षा के उद्देश्य क्या बताएं, तो सबने कहा कि शिक्षा ऐसी हो जो मानसिक शारीरिक विकास करे, फिजिकल डेवलपमेंट करे, मानसिक विकास करे, मेंटल डेवलपमेंट करे, नैतिकता एवं आध्यात्मिक का विकास करे, मोरल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट करे। सबका मानना था, हर एक विद्वान का मानना था। तो कोई भी पूछे आप ये शिक्षा के उद्देश्य लिखिए। समस्त शक्तियों का विकास मतलब ऑल पावर का डेवलप करे, सामाजिक विकास, सोशल डेवलपमेंट, सबका मानना था कि शिक्षा के उद्देश्य ये होना चाहिए। राष्ट्रीयता का विकास, डेवलपमेंट ऑफ नेशनलिज्म, अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण का विकास, डेवलपमेंट इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग। इसके अलावा भी आप लिख सकते हैं कि शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति, नैतिकता का नैतिकता का निर्माण, इसके अलावा समाज सुधारक, जो भी बिंदु आए आप लिख सकते हैं कि सबका यही मानना था, एक ही तरह के विचार उन्होंने दिए हैं, क्योंकि वो हिंदुस्तानी थे और हिंदुस्तान प्रेम को बड़ा बल दिए थे। तो ये बिंदु आप आसानी से लिख सकते हैं दोस्तों, चाहे किसी का भी पूछे आप ये शिक्षा के उद्देश्य लिख सकते हैं। अब बात करते हैं शिक्षण विधियाँ। सारे विद्वानों ने लगभग समान तरह की शिक्षण विधि दी। कैसे? सबका मानना था कि स्व अनुभव, सेल्फ एक्सपीरियंस्ड बेस होना चाहिए एजुकेशन मेथड, ठीक है, टीचिंग मेथड सेल्फ एक्सपीरियंस होना चाहिए, स्व शिक्षा, स्व अनुभव शिक्षण विधि होना चाहिए। और सबने कार्य करके कार्य करके सीखने पे जोर दिया, करके क्रियाविधि शिक्षण सबका मानना था, प्रयोगात्मक शिक्षण विधि, मातृभाषा में शिक्षण हो और खेल कूद शिक्षण विधि, तो सबका शिक्षण विधि भी लगभग सेम था। तो किसी का भी पूछे तो आप आसानी से शिक्षा के सिद्धांत लिख सकते हैं, आप आसानी से शिक्षा के उद्देश्य लिख सकते हैं, आप आसानी से शिक्षण विधि लिख सकते हैं। लेकिन ये आप कब लिखिएगा, आपको शुरुआत कहाँ से करना है। देखिए शुरुआत आपको यहाँ से करना है। जैसे मान लीजिए पूछता है गांधी जी के शिक्षा दर्शन पर प्रकाश डालिए, तो आप यहाँ लिखेंगे कि गांधी जी एक महान शिक्षा सारथी के रूप में माना, गांधी जी को एक महान शिक्षा सारथी के रूप में माना जाता है। उनके अनुसार शिक्षा का लक्ष्य मनुष्य निर्माण करना है, मनुष्यता की निर्माण करना है, इंसानियत का निर्माण करना है। अर्थात शिक्षा इस प्रकार से होनी चाहिए जो बालक के व्यक्तित्व का संतुलित विकास करे तथा उनके संघर्षमय जीवन की बाधाओं का सफलतापूर्वक समाधान करना सिखा सके। ठीक है, अगर मान लीजिए पूछ देता है रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में, तो आप लिखिए रविन्द्रनाथ टैगोर जी को एक महान शिक्षा सारथी के रूप में जाना जाता है, उनके अनुसार सेम चीज़ है। ठीक है, अरविंद घोष जी के पूछता है तो अरविंद घोष जी लिखिए, और अगर पूछ देता है स्वामी विवेकानंद जी तो स्वामी विवेकानंद जी के लिखिए। और उसके बाद आप यहाँ से लिख दीजिए स्वामी विवेकानंद जी जिसका भी पूछे यहाँ नाम लिखिए और लिखिए जी का मानना था कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो विद्यार्थी के अंदर राष्ट्रीयता की भावना जागृत करे तथा राष्ट्र के प्रति प्रेम और अच्छा व्यवहार प्रदान करे। तो आप ये सबके लिए कॉमन है, आप आराम से आराम से बना के लिख सकते हैं, ठीक है। और अगर और बेहतर लिखना चाहते हैं तो शिक्षा अगर मान लीजिए जिसके बारे में पूछता है, जैसे गांधी जी, तो आप गांधी जी का थोड़ा सा परिचय दे सकते हैं, जैसे कि गांधी जी को भारत का राष्ट्रपिता कहा जाता है, इन्हें बापू के नाम से पुकारा जाता है, और उसके बाद लिख सकते हैं कि गांधी जी का मानना था या गांधी जी को महान शिक्षा शास्त्री कहते हैं। इसी तरह से रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में पूछे तो आप लिख सकते हैं कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी को गुरुदेव कहा जाता है, इनका, इनको रविन्द्रनाथ ठाकुर के नाम से भी जाना जाता है, इनका जन्म कोलकाता में हुआ था। तो अगर आप उनका जीवन परिचय थोड़ा सा ऐड करना चाहें तो आप शुरू में ऐड कर दीजिए और उसके बाद डायरेक्ट यहीं से शुरू करिए कि गांधी जी के गांधी जी को एक महान शिक्षा शास्त्री या फिर रविन्द्रनाथ टैगोर जी को एक महान शिक्षा शास्त्री। कहने का मतलब है कि प्रश्न में जो भी पूछे आराम से उसका यहाँ पे नाम लिख लीजिए और इस, इसी फॉर्मेट में आप थोड़ा सा लिख के उसके बाद सीधे आ जाइए कहाँ पे, उनके आधारभूत शिक्षा के, शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत। तो महात्मा गांधी के शिक्षा दर्शन की आधारभूत सिद्धांत, स्वामी विवेकानंद के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत, ठीक है। तो ये सब में कॉमन रहा, ठीक है। उसके साथ आप उसके बाद शिक्षा के उद्देश्य यहाँ से लिख दीजिए, उसके बाद आप यहाँ से शिक्षण विधियाँ लिख दीजिए, सबका यही लगभग समान रहा। दोस्तों आपसे ज्ञान एवं पाठ्यक्रम में एक प्रश्न इससे भी पूछा जाता है कि राष्ट्रीय एकाकीकरण या राष्ट्रीय समाकलन से आपका क्या तात्पर्य है। इंग्लिश में अगर हम बात करें तो नेशनल इंटीग्रेशन का क्या मतलब होता है। इसका मतलब ये होता है कि राष्ट्रीय का अर्थ कि सामाजिक, धार्मिक, भाषी, क्षेत्रीय और सांस्कृतिक भिन्नता को बनाए रखते हुए समूचे लोगों में एक ही राष्ट्र की भावना और एक राष्ट्रीय की एक राष्ट्रीय व्यक्ति से संबोधित होने की भावना, सभी नागरिक और राष्ट्र के प्रति समर्पण की भावना और वफादारी विकसित करना, यही क्या होता है, नेशनल इंटीग्रेशन होता है। अर्थात भले ही एक राष्ट्र के अंदर सामाजिक, धार्मिक, भाषाई, क्षेत्रीय और सांस्कृतिक के तौर पे कितने भी भिन्नताएं हो, लेकिन जब बात एक राष्ट्रीयता की आती है तो वह सब मिलकर एक हो जाते हैं। इसी को हम कहते हैं नेशनल इंटीग्रेशन, यानी कि राष्ट्रीय एकाकीकरण। और इसीलिए मैंने कहा कि सबसे अच्छा कोई समझ सकता है तो वो हम हिंदुस्तानी समझ सकते हैं दोस्तों, क्योंकि हमारे यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब आपस में बराबर मिलकर इस भारत के तिरंगे को, इस शान को अपने हाथों में संभाले रखते हैं और देश को आगे लेके जाते हैं। तो दोस्तों राष्ट्रीय एकाकीकरण का मतलब यही हुआ कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, कि एक राष्ट्रीयता की भावना होना और एक भारतीयता की भावना होना, दोस्तों ये राष्ट्रीय, राष्ट्रीय एकाकीकरण का मतलब होता है। ये कि राष्ट्रीय एकाकीकरण में समस्या और बाधा उत्पन्न होती हैं। कुछ ऐसे बिंदु हैं जिसकी वजह से राष्ट्रीय एकीकरण में सब कुछ बाधाएं उत्पन्न होती हैं, ऑब्स्टिकल एंड प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे कि कम्युनलिज्म, सांप्रदायिकता, एक जो सांप्रदायिक सोच है वो हमारी इसमें बाधा उत्पन्न होती है, और जातिवाद, और क्षेत्रवाद, क्षेत्रवाद का अर्थात मतलब कि हम आ, हम बंगाली हैं, हम गुजराती, हम मराठी, तो इस प्रकार की जो क्षेत्रवाद होती है ना, जो हमें एक देश से तोड़कर हमें एक क्षेत्र तक सीमित कर देती है, वो राष्ट्रीय एकीकरण में क्या करती है, बाधा उत्पन्न करती है और समस्या। और संकीर्णता मतलब जो छोटी सोच होती है कि अरे वो हमारे में से नहीं है, वो दूसरे में से, तो इस प्रकार की सोच। भाषावाद, भाषावाद भी वही बात होती है। और दोस्तों सबसे बुरा तो बैड पॉलिटिक्स, यानी कि दोस्तों दोस्तों राष्ट्रीय एकीकरण में ये वो बिंदु हैं जो समस्याएं उत्पन्न करती हैं। दोस्तों मान लीजिए शिक्षा के माध्यम से आप राष्ट्रीय एकीकरण को कैसे बढ़ावा दे सकते हैं, शिक्षा के माध्यम से राष्ट्रीय एकता को और कैसे बढ़ा सकते हैं, या फिर अगर आपसे पूछे कि कुछ ऐसे शिक्षा के सुझाव दीजिए जिससे राष्ट्रीय एकीकरण और बेहतर हो, तो आप कैसे लिखेंगे। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये है कि शिक्षा जो है वो धर्मनिरपेक्ष होती है, ठीक है। जो टीचर किसी एक धर्म को पढ़ाता है वही दूसरे धर्म को पढ़ाता है, तो बिल्कुल ये धर्मनिरपेक्ष होती है। तो शिक्षा क्या है, हमें धर्मनिरपेक्षता को ध्यान में रखकर विद्यालय एवं कॉलेजों में ऐसी पाठ्य वस्तु पढ़ाई जाए जिससे धार्मिक सौहार्द बढ़े, जिससे आपस में भाईचारा बढ़े, और पाठ्य पुस्तक में आवश्यक संशोधन किया जाए और उनकी सामग्री को इस प्रकार प्रस्तुत किया जाए कि भावात्मक एकता का विकास हो, एक दूसरे के लिए भाव उत्पन्न हो, अच्छे भाव। और मध्यकालीन इतिहास पढ़ाते समय शिक्षकों को चाहिए कि उस बात पर बल दे जो हिंदू मुसलमानों की संस्कृति को मिलाने की सहायता होती हो, ठीक है। और कुछ और दोस्तों, बालकों में शिक्षा के द्वारा ऐसी दृष्टिकोण उत्पन्न किया जाए जिससे वह अपनी संस्कृति विरासत के महत्व को समझे और उनकी सुरक्षा के लिए संरक्षण करे। इससे एकीकरण, राष्ट्रीयता की भावना बढ़ेगी। विद्यालय स्तर पर विभिन्न सामाजिक, वैज्ञानिक भाषाएं, साहित्य, संस्कृति, कला के अध्ययन की व्याख्या की जाए और दोस्तों छात्रों को ऐसी पाठ्य पुस्तक पढ़ाई जाए जिससे उनमें हम की भावना विकास हो, मतलब हम, वी, केवल मैं नहीं, हम की भावना विकास हो। तो दोस्तों ये हो गया राष्ट्रीय एकीकरण में शिक्षा का योगदान, या फिर आप शिक्षा की सिफारिशें समझ लीजिए। चलिए दोस्तों कुछ और पॉइंट्स को देख लेते हैं, क्योंकि यह प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछता है कि एक शिक्षक कैसे, एक शिक्षक कैसे बता सकता है राष्ट्रीय एकीकरण को। अब आपने देखा राष्ट्रीय, राष्ट्रीय एकीकरण, सेम उसी तरीके से एक आपसे प्रश्न पूछता है अंतर्राष्ट्रीय अवबोध। दोस्तों इन दो प्रश्नों में से एक प्रश्न तो आपकी परीक्षा में आएगा ही आएगा, चाहे तो लिख के रख लीजिए कि राष्ट्रीय एकीकरण और अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, इन दोनों में से एक प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। तो अंतर्राष्ट्रीय अवबोध या फिर अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना। अब जब आप एक राष्ट्र के भीतर प्रेम की बात करते हैं, सद्भावना की बात करते हैं, तो वो राष्ट्रीय एकीकरण होता है। लेकिन जब आप पूरे विश्व में, पूरे अंतर्राष्ट्रीय तौर पर एक भारतीय भ्रातृत्व, एक भाईचारे की बात करते हैं, तो वह हो जाता है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग। अब आइए इसके बारे में अगर आपसे सवाल पूछता है तो कैसे लिखेंगे। आप लिखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना का अर्थ है विश्व नागरिकता। यह भावना इस बात पर बल देती है कि संसार के प्रत्येक मानव भाईचारे के संबंध हो तथा वसुधा एवं कुटुंब के सम्मान प्रतीत हो।
इस दृष्टि से अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना, विश्व मैत्री तथा विश्व बंधुता की भावना पर आधारित होते हुए मानव के कल्याण पर बल देती है अंतर्राष्ट्रीय अवबोध। और दूसरे शब्दों में अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना विश्व के समस्त राष्ट्र तथा उनके नागरिकों के प्रति प्रेम, सहानुभूति तथा सहयोग की ओर संकेत करती है अंतर्राष्ट्रीय अवबोध। ठीक है दोस्तों, अब आइए अंतर्राष्ट्रीय अवबोध के बारे में ओलिवर गोल्ड स्मिथ ने कहा था कि अंतर्राष्ट्रीयता एक भावना है जो व्यक्ति को यह बताती है कि वह केवल अपने राज्य का ही सदस्य नहीं है, वो पूरे विश्व का नागरिक है। सही बात है, पूरे एक विश्व का सदस्य है, अर्थात पूरा विश्व उसका घर है, पूरा विश्व उसका अपना है और उसे पूरे विश्व को एकजुट करके लेके चलना है। चलिए, बहुत सही दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको राष्ट्रीय अवबोध, अंतर्राष्ट्रीय अवबोध समझ में आया होगा। अब इससे संबंधित कुछ आपसे छोटे-छोटे प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। अगर लॉन्ग आंसर में पूछता है तो आप इस प्रकार से हेडिंग डालकर लिखिए कि अंतर्राष्ट्रीय अवबोध की ज़रूरत क्या है, आवश्यकता क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है। तो देखिए, मानव शोषण के रोकथाम को रोकने हेतु, ठीक है, रोकथाम हेतु मतलब ऐसा ना हो कि कोई भारत का किसी और देश में जाए तो आप उसे उसका शोषण करें, उसके साथ गलत व्यवहार करें, तो इन चीज़ों को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय अवबोध बहुत ज़रूरी है। युद्ध को रोकने के लिए, वॉर को रोकने के लिए और राष्ट्र की आज़ादी के लिए कि हर एक राष्ट्र स्वतंत्र रूप से, कोई ऐसा ना हो कि बाहरी आके आप पे दबाव बनाए, और राष्ट्र हित की सुरक्षा के लिए बिल्कुल वही बात है, इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय अवबोध की जरूरी है। और संकीर्ण राष्ट्रवादी विचारों को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय अवबोध की आवश्यक है। तो अगर लॉन्ग में पूछता है दोस्तों तो ये हेडिंग डाल के आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा। चलिए, अब अंतर्राष्ट्रीय अवबोध की बाधाएं क्या होती है? तो भाई वो सेम वही बात, संकरण राष्ट्रीयता, मतलब जो नैरो नेशनलिज्म होते हैं ना, जो बहुत अपने हद तक सीमित रहते हैं, तो वो है इसकी बाधाएं। और विभिन्न राजनीतिक नीतियाँ, देखिए कुछ की राजनीतिक नीति, जब से मैं एक एग्जाम्पल दूँ कि नॉर्थ कोरिया के राष्ट्रपति किम जोंग, उनकी राजनीति बिल्कुल अलग है, वो तानाशाही रवैया अपनाते हैं। और भारत क्या है, भारत प्रेम की बात करता है, तो हमारी उतनी अच्छी नहीं हो सकती, इसीलिए मतलब ये क्या है, ये बाधाएं उत्पन्न करती हैं, ठीक है। विभिन्न राष्ट्रीय समूह, अलग-अलग राष्ट्रीय समूह हैं तो लोगों के मैच नहीं होते, तो इससे क्या होता है, बाधाएं उत्पन्न होती है। और सांस्कृतिक भिन्नता, सांस्कृतिक भिन्नता, आप जैसे भारत की संस्कृति कुछ अलग है, किसी और देश की संस्कृति कुछ अलग होगी, तो ये दोस्तों क्या होती है, थोड़ी सी बाधाएं उत्पन्न होती हैं। और आप अक्सर देखेंगे जब सांस्कृतिक मिलती है ना तो बड़ा ही घनिष्ठ मित्रता होता है, ठीक है। तो आज जब नहीं मिलती है, भिन्नता होती है, तो थोड़ी सी इसके अंदर बाधाएँ आती हैं। चलिए, बहुत अच्छा दोस्तों, अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें अगली पॉइंट को देखते हैं कि आप अंतर्राष्ट्रीय अवबोध का विकास कैसे कर सकते हैं, इसको मतलब और कैसे बढ़ा सकते हैं। तो खेल के द्वारा, खेल के द्वारा जब एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी से मिलते हैं, अभी आ, कल मैच होने वाला है शायद इंडिया और पाकिस्तान का, तो ये देखिए इंडिया और पाकिस्तान में भले ही हमारे अंदर युद्ध चल रहा हो या फिर एक दूसरे से संबंध अच्छे नहीं हो, लेकिन खेल के लेकिन खेल के माध्यम से दोस्तों भारत के खिलाड़ी और पाकिस्तान के खिलाड़ी एक दूसरे से खेलते हैं, एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा करते हैं और गेम चलता है। तो खेल दोस्तों बड़ा अच्छा उपाय है ये अंतर्राष्ट्रीय अवबोध को बढ़ाने के लिए, और खेल के माध्यम से हम और कई देशों के बारे में जानते हैं। व्यापार हो सकता है एक दूसरे के प्रति, एक दूसरे से देश से व्यापार, आयात निर्यात, मुद्रा विनिमय मतलब एक्सचेंज करेंसी, मतलब आप डॉलर दीजिए रुपया ले लीजिए, या फिर आप इस प्रकार से आप एक्सचेंज करके आप और अंतर्राष्ट्रीय अवबोध का विकास कर सकते हैं। और टूरिज्म बेस्ट वे, भ्रमण, आप जब टूर करते हैं तो दूसरे देश के बारे में जानते हैं, आप टूर करने जाते हैं तो वहाँ के लोग आपकी आओ भगत करते हैं, और ख़ासतौर पर भारत पर अगर कोई टूरिस्ट आता है तो उसे बहुत इज्जत दी जाती है, और इस तरह से पूरे विश्व में भारत का नाम क्या होता है, रोशन होता है। तो ये वो बिंदु है जिससे अंतर्राष्ट्रीय अवबोध का विकास होता है। चलिए दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया होगा अंतर्राष्ट्रीय अवबोध और राष्ट्रीय एकाकीकरण। अगर ये समझ में आ गया होगा तो यहाँ पे ध्यान रखिए आपका पंद्रह नंबर पक्का हो गया, पंद्रह नंबर आपका कंफर्म हो गया। अब आइए कुछ छोटे-छोटे प्रश्न आपसे जो पूछे जाते हैं कि लोकतंत्र क्या है, इसको कभी-कभी प्रजातंत्र के नाम से भी पूछा जाता है कि प्रजातंत्र क्या है। तो, तो जो है प्रजातंत्र क्या है कि जनता के द्वारा जनता पर शासन है, जनता के द्वारा जनता पर शासन है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में शासन वास्तव में जनता या उसके बहुमत के इच्छा से चलता है, जिसे जनता चाहेगी वही सरकार चलाएगा। इसमें जनता की शासन में सक्रिय और सीधी भागीदारी होती है। और लोकतंत्र में जनता सरकार बनाने के लिए प्रतिनिधि का चुनाव करती है। यह प्रतिनिधि एक खास अवधि के लिए चुने जाते हैं। ऐसा नहीं कि बस एक बार प्रतिनिधि बन गए तो पूरी ज़िंदगी बनेंगे, नहीं नहीं, एक खास अवधि के लिए बने जाते हैं, यानी सरकार एक निश्चित समय के लिए बनती है, उसके बाद फिर चुनाव प्रतिनिधि को चुनकर आना पड़ता है। और लोकतंत्र में सभी व्यक्तियों को समान अधिकार होते हैं और उन पर एक समान कानून लागू होते हैं। कहने का मतलब है चाहे महिला हो या पुरुष हो, उच्च वर्ग का हो, किसी भी वर्ग का हो, आपका एक वोट एक वोट के बराबर माना जाएगा। आपको समान अधिकार है, आपके समान नियम कानून लागू होते हैं, आप सब एक समान हैं। तो ये हो गया दोस्तों लोकतंत्र। इससे भी अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं कि लोकतंत्र क्या है, लोकतांत्रिक मूल्य क्या है या फिर प्रजातंत्र क्या है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप समझ गए होंगे। एक आसान से शब्दों में समझ जाइए कि लोकतंत्र या प्रजातंत्र जनता के द्वारा जनता पर शासन, ठीक है। चलिए बहुत सही। अब आइए करते हैं लोकतंत्र के प्रकार के बारे में। तो इसको एक इस प्रकार से भी वर्गीकृत किया जाता है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब क्या होता है, जैसे हमारे यहाँ अप्रत्यक्ष लोकतंत्र एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान लीजिए संसद में कोई कानून बनाना है, जैसे कृषि कानून बनाना है, तो वहाँ पे जनता अपनी राय नहीं रख सकती, जनता मतलब जाके इस कानून के लिए अपना वोट नहीं दे सकती, वो जनता के द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि हैं वो कानून बनाएंगे, ठीक है। तो आपने एक प्रतिनिधि को चुना और वह प्रतिनिधि उस कानून को बनाएगा, तो ये अप्रत्यक्ष रूप से। पहले के ज़माने में या कुछ देशों में ऐसे होते हैं जहाँ पे डायरेक्ट जहाँ पे आबादी कम होती है वहाँ पे डायरेक्ट जनता से बात करके किसी कानून के बारे में मना किया जाता है, तो वो स्थिति बहुत कम जगह बची है। तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष मतलब प्रत्यक्ष जहाँ पे जनता अपने स्वयं इन्वॉल्व हो, डायरेक्टली इन्वॉल्व हो किसी राजकाज के लिए, शासन के लिए, और, और अप्रत्यक्ष का मतलब जहाँ पे जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि वहाँ पे रिस्पॉन्सिबल हो, जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि क्या करते हैं, कानून बनाते हैं और शासन करते हैं, ठीक है। इसके प्रकार दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जन लोकतंत्र के गुण क्या है। लोकतंत्र के गुण का मतलब शासन जन कल्याण के प्रति सजग है, अनुक्रियाशील और जागरूक रहते हैं। जन शिक्षण श्रेष्ठतम माध्यम, मतलब हर एक शासन को यही पता है कि भाई लोग जो है ना वही सबसे बड़े हैं, वरना पाँच साल के बाद वो खट्टियाँ खड़ी कर देंगे। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सुधार के लिए समुचित वातावरण की व्यवस्था करता है लोकतंत्र। उच्च कोटि की राष्ट्रीय चरित्र का विकास करने में सहायक है। स्वावलंबन और व्यक्तिगत उत्तरदायित्व की भावना का विकास करता है। देशभक्ति का स्रोत, क्रांति से सुरक्षा प्रदान और शासन कार्यों में जन सहभागिता की व्यवस्था करना गरीब व्यक्ति की गरिमा, सम्मान तथा समानता आदर्श प्रस्तुत करता है लोकतंत्र का गुण। चलिए अब लोकतांत्रिक मूल्य को देखेंगे, फिर इस वीडियो को खत्म करेंगे। दोस्तों एक लोकतांत्रिक देश में क्या जनता का मूल्य रहता है, वहाँ पे उसकी क्या, तो देखिए समानता रहती है, हर एक लोग समान है यहाँ पे, कोई बालक हो, बा-, बालिका हो, पुरुष हो, महिला हो, चाहे वो किसी जाति धर्म का हो, समानता की बात होती है, स्वतंत्रता की बात होती है, न्याय की बात होती है। बहुलवाद, बहुलवाद बड़ा अच्छा संबंध है। बहुलवाद का मतलब विभिन्नता में एकता। जैसे कि मान लीजिए आपको अब, अब यहाँ पे समानता की बात की गई है, तो समानता का मतलब ये नहीं कि जैसे कोई सब सारे लोग एक धर्म को मानेंगे, नहीं नहीं। बहुलवाद का मतलब आप अपने धर्म को मान सकते हैं, आप अपनी त्यौहार मना सकते हैं, आप अपने हिसाब से कल्चर्स को फॉलो कर सकते हैं, लेकिन इन सब को फॉलो करते हुए आपको एक रहना है, इसी को बहुलवाद कहते हैं। सहनशीलता का मतलब सहन करने की, बर्दाश्त करने की क्षमता होती है, एक दूसरे की चीज़ों को हम समझते हैं, सम्मान करते हैं एक दूसरे की भावनाओं को, एक दूसरे के धर्म का। और भाग लेना मतलब इस संपूर्ण आज़ादी होती है कि एक दूसरे के लिए, जैसे बाज़ार में आप अपने दुकान डाल सकते हो, तो इस प्रकार से आप भाग ले सकते हैं। तो दोस्तों चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको लोकतांत्रिक मूल्य समझ में आ गया होगा और इसके बारे में आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। अब आइए कुछ और प्रश्न को देखते हैं। एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि संस्कृति क्या है, मतलब कल्चर किसे कहते हैं, कल्चर किसे कहते हैं, संस्कृति क्या होती है। तो दोस्तों हम सब किसी न किसी संस्कृति से जुड़े होते हैं और संस्कृति अलग भी हो सकती है, जैसे यूपी की संस्कृति अलग है, बिहार की संस्कृति अलग है, तमिलनाडु, तेलंगाना, इनकी संस्कृति अलग है। लेकिन संस्कृति होता क्या है, तो देखिए संस्कृति जो है ना जी, जीवन की विधि है। जैसे जो भोजन आप खाते हैं, जो कपड़े आप पहनते हैं, जो भाषा आप बोलते हैं, जिस भगवान की आप पूजा करते हैं, यह सभी क्या है, संस्कृति के पक्ष हैं।
सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि संस्कृति उस विधि का प्रतीक है जिसमें हम सोचते हैं और कार्य करते हैं। इसमें वे चीज़ें भी सम्मिलित हैं जो हमने एक समाज के सदस्य के नाते उत्तराधिकार में प्राप्त की है। एक सामाजिक वर्ग के सदस्य के रूप में मानव की सभी उपलब्धियां सांस्कृतिक कही जाती हैं और कला, संगीत, साहित्य, वस्तु विज्ञान, शिल्पकला, दर्शन, धर्म और विज्ञान सभी संस्कृति के पक्ष है। तथापि संस्कृति में रीति रिवाज, परंपराएं, पर्व, जीने का तरीका और जीवन के विभिन्न पक्षों पर व्यक्ति विशेष का अपना दृष्टिकोण भी सम्मिलित होता है। तो ये सारी चीज़ें क्या आती हैं दोस्तों, एक संस्कृति के अंतर्गत आती हैं। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जब आप एग्जाम में लिखिएगा तो आप ये ना लिखिएगा कि जो भोजन आप खाते हैं, आप ये लिखिएगा जो भोजन हम खाते हैं, वरना एग्जामिनर कहेगा ओहो मुझे कह रहे हो। तो आप ऐसे लिखिएगा कि जो भोजन हम खाते हैं, जो कपड़े हम पहनते हैं, जो भाषा हम बोलते हैं या जिस भगवान की हम पूजा करते हैं, ये सभी संस्कृति के पक्ष हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से संस्कृति के बारे में ये चीज़ें हो गई। अब आइए संस्कृति की परिभाषा देखिए। रामधारी सिंह दिनकर, ओ हो हो, भारत के विख्यात कवि, क्या इन्होंने परिभाषा दिया है, ज़रा सुनिए क्या कहा इन्होंने। सांस्कृतिक ऐसा गुण है जो हमारे जीवन में छाया हुआ है, बिल्कुल छाया हुआ है दोस्तों। संस्कृति से हम घिरे हुए संस्कृति को हम फॉलो करते हैं। तो उन्होंने कहा कि संस्कृति एक ऐसा गुण है जो हमारे जीवन में छाया है, एक आत्मिक गुण है जो मनुष्य के स्वभाव में उसी तरह व्याप्त रहता है। किस तरह? जिस प्रकार फूलों में खुशबू, फूलों में सुगंध और दूध में मक्खन। वाह, क्या बेहतरीन उन्होंने कहा कि संस्कृति हमारे हमारा ऐसा गुण है जो हमारे जीवन में छाया रहता है और जो मनुष्य के स्वभाव में उसी तरह व्याप्त रहता है जिस प्रकार फूलों में खुशबू और दूध में मक्खन। इसका निर्णायक निर्माण एक अथवा दो दिन में नहीं होता, युग युगंतर में होता है। इसका निर्माण संस्कृति एक दिन में नहीं बन जाती, युग युगंतर में क्या बनती है, संस्कृति बनती है। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, ख़त्म करेंगे इस वीडियो को। वीडियो को पॉइंट्स और देख लेते हैं कि संस्कृति की कुछ विशेषताएं होती हैं। इसकी विशेषता यह है कि संस्कृति सीखा हुआ व्यवहार है। हमने अपने पूर्वजों से सीखा और उसे अपने व्यवहार में परिवर्तित किया, तो यह संस्कृति क्या हो गई, सीखा हुआ व्यवहार। सांस्कृतिक सामाजिक होती है, संस्कृति हस्तांतरित भी होती है दोस्तों। आने वाले बच्चे भी हम हमारी संस्कृति को आगे बढ़ाएंगे। और संस्कृति मनुष्य की इच्छाओं की पूर्ति करती है। प्रत्येक समाज की अपनी विशिष्ट संस्कृति होती है, ठीक है, किसी समाज की कुछ और होगी, किसी समाज की कुछ और होगी, और सांस्कृतिक समूह का आदर्श होता है। तो दोस्तों ये हो गई संस्कृति। अगर आपसे संस्कृति के बारे में पूछे दोस्तों आठ नंबर या पंद्रह नंबर में, तो संस्कृति के बारे में लिखिए और संस्कृति की एक परिभाषा लिखिए और उसके बाद संस्कृति की विशेषता हेडिंग डाल के इनको लिखिए। और अगर केवल आपसे संस्कृति की विशेषताएं पूछ देता है आठ नंबर में, तो थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करिए, एग्जामिनर भी कहेगा वाह वाह क्या बच्चे ने पेपर लिखा है। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों इस वीडियो को हम ख़त्म करेंगे। यह वीडियो यहीं ख़त्म होता है।
वीडियो काफ़ी लंबी हो जा रही है और चूँकि मैं फ़ोन से बनाता हूँ तो फ़ोन से अपलोड करने में इशू होगी, तो इसीलिए मैं एक और वीडियो बना दूँगा, क्योंकि अब दो तीन और टॉपिक रह गए, जैसे कि चारों आदर्शवाद, यथार्थवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, इसके बारे में जानना है, और बौद्धकालीन, मुस्लिम कालीन और वैदिक कालीन शिक्षा के बारे में जानना है। तो दो तीन और छोटे छोटे टॉपिक रह गए हैं, बाकी के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने देख लिया। दोस्तों आसान भाषा में समझने की कोशिश करिए, घबराइए मत, कल वो वीडियो भी अपलोड हो जाएगा, ठीक है, कल नहीं मतलब आज ही ये वीडियो अपलोड हो जाएगा। और इस तरह से बस इसको देखिए, समझिए, सुनिए और टेंशन आप बिल्कुल मत लीजिए दोस्तों, टेंशन मत लीजिए, यहीं से प्रश्न बनेंगे और आपको अपने शब्दों में लिखना है, बिल्कुल इस प्रकार से आप लिख के आइएगा। दोस्तों कमेंट में बताइए कि यह वीडियो आपके लिए कैसी रही, हेल्पफुल रहा कि नहीं रहा, कितना उपयोगी रहा, प्लीज़ आप कमेंट में जानकारी दें, क्योंकि आपके कमेंट के हिसाब से मेरी अगली वीडियोज़ रहेंगी। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। टेंशन मत लीजिए दोस्तों, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, पेपर आपका बहुत अच्छा होगा, मैं आपके साथ हमेशा बना रहूँगा। और दोस्तों इसी प्रकार से हम अन्य दोनों सब्जेक्ट को भी पूरा कर लेंगे आपके एग्जाम से पहले, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए दोस्तों, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक, वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्लीज़ अपने और दोस्तों को जोड़िए चैनल से, ताकि सब एक साथ मिलकर पढ़ाई करें। बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियोज़ की लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, कमेंट के फर्स्ट कमेंट में भी डाल देंगे, आप वहाँ से इसको देख लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।